Hello friends, welcome to my channel. सर्दी खांसी से बचने के लिए हमारी नानी दादी जो उपाय अपनाती थी, आज वही उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ। इसके लिए हमें सौंठ पाउडर और उतना ही गुड़, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गाय का घी मैंने लिया है। अभी यहाँ मैंने एक लिया है, इतना ही गुड़ और लगेगा। गुड़ को अच्छी तरह से कूट लेना है। थोड़ी देर कूटने से गुड़ एकदम नरम हो जाता है और फिर सौंठ में इसकी पकड़ अच्छी हो जाती है। हल्दी हमें बिल्कुल थोड़ी ही लेनी है। अब सौंठ पाउडर भी हमें इसमें डाल देना है। अभी सौंठ पाउडर के हिसाब से गुड़ थोड़ा कम है, इसमें हम और गुड़ मिलाएंगे। इससे पहले हम गाय का घी इसमें मिला लेंगे। गाय का घी, गुड़, सौंठ यह सब सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। डिस्क्रिप्शन में गुड़ के फ़ायदों की लिंक मैं आपको दे रही हूँ। गोलियाँ बनने के लिए इसमें गुड़ और लगेगा, क्योंकि जितना सोंठ पाउडर है उतना ही गुड़ होना चाहिए, इसलिए यहाँ मैंने गुड़ और लिया है और इससे भी इसमें मिला दिया है। सोंठ की गोलियाँ सर्दी खांसी तो दूर भगाती ही हैं, जोड़ों के दर्द को भी मिटाती हैं, कफ को हटाती हैं। इसके अलावा भी इसके कई फ़ायदे हैं। इसकी हमें छोटी-छोटी सी गोलियां बना लेनी है बेर के बराबर। इसकी एक-एक गोली सुबह शाम लेनी चाहिए। इसे हम किसी भी आकार में बना सकते हैं।